पिछले वाले लेक्चर में हम यही समझाया था कि centre of mass की वेलोसिटी एक्सेलरेशन निकालते कैसे हैं, और जब एक्सटर्नल फोर्स जी, जीरो होता है तो centre of mass कांस्टेंट होता है। Centre of mass rest में तो रेस्ट में रहेगा, और अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है तो कांस्टेंट वेलोसिटी से चलेगा if external force is zero. तो चलो, तो अगर एक्सटर्नल फोर्स ये है, बोट है, बोट इज ए सिस्टम, ठीक है, पूरे बोट को मैं सिस्टम मान लेता हूं। तो ये एक इंटरनल जो अगर ये आदमी मान लो यहाँ चला जाए और ये यहाँ आ जाए, बोट से कूदना नहीं है यार, पानी में नहीं कूदना है, तो सिस्टम, सिस्टम नहीं रहेगा, बोट मैन ये पूरा सिस्टम। तो अगर ये दोनों एक दूसरे से इंटरचेंज करते हैं, आते जाते हैं, या कई लोग हैं बोट में ही मूव करते हैं, तो बोट का जो centre of mass है वो रेस्ट में रहेगा, बिकॉज इनकी जो मूवमेंट है फ्रिक्शन की वजह से वो एक इंटरनल फोर्स की तरह ट्रीट होगा। That's why centre of mass remains constant, ठीक है ना। तो ये, ये आ, मतलब इनिशियली अगर रेस्ट में है तो centre of mass rest में होगा। फाइनली अगर आदमी मान लो ये मूव करके इधर चला भी जाता है, देखो मूव करके इधर चला गया, तो centre of mass देखो यहाँ पर आएगा, आसपास इधर ही कहीं आएगा। तो इसके, इस आदमी को इसके पास जाने से they want to discuss some physics concept, तो ये इसको कुछ physics का कॉन्सेप्ट समझाना चाहता है, तो ये उसके पास चला गया, इनके पास अभी सुविधाएं नहीं है, तो इनका centre of mass जो है वो चेंज नहीं होगा। इस पूरे सिस्टम का centre of mass यहाँ है, ठीक है, this is the centre of mass of this two man and boat. तो ये इधर आ जाए, ये इधर चले जाए, कूदना नहीं है पानी में, तो centre of mass change नहीं होगा।